अभी suppose आपको कुछ भी नहीं आता ठीक है आप या तो housewife हो ठीक है या तो आप हो कोई student या तो हो आप कोई employee ठीक है या तो आप कोई हो दुकानदार या तो आप कोई हो businessman और उनको side hustle चाहिए side hustle कैसा यह मतलब आपको passive income passive income समझते हो हलाल वाली कि मतलब बंदे ने 2-3 घंटे रोज का काम किया और आगी income ठीक है बड़ उसके लिए बेले सीखना पड़ता है वो कैसे होती है right मैं क्या बोल रहा हूँ आपको कुछ भी नहीं आता suppose कुछ भी नहीं आता आपको पता ही नहीं कि कैसे starting से लेके एकदम edge से zero से लेके चाहे हिंदी English sorry English आती है नहीं आती doesn't matter phone से वो भी phone से समझ रहे phone से क्योंकि मेरे पास ये questions आते हैं इसमें मैं दूबारा direct बोल रहा हूँ कि मैंको message करते हैं लोग कि sir इसके लिए laptop तो नहीं लगेगा sir इसके लिए हमें कितने घंटे देने पड़ेंगे sir इसके लिए ऐसे क्या होगा वैसे कि अरे भाई मैं बोल phone से करना है सिरफ समझ रहे हो अगर चाहते हो सीखना तो मुझे message करो भाई साफ क्या tension है direct message करो तुम्हारे भाई को तुम्हें बताऊंगा सारी चीज़े बाकी तुम्हारी मर्जी तो guys आज का वीडियो भाई साहा मिर्जाई कादियानी एहमदी और मर्दों की साथ निशान बता रहे हैं इदर और जो हर कोई नहीं जानता आपको आज जानने मिलेंगी अगर आपने ये पहले वीडियो देखा है तो बहुत अच्छी बात है AR Food World से है ये वीडियो और देखते हैं हम भी पहली दफ़ा देखने वाले हैं कादियानी का नाम बहुत सुना है हमने जेलम के मुहमद अली मिर्जा सहाब से वो नाम सुना है मुफ्ती तारिक मसूद सहाब से नाम सुना है तो देखते हैं आगे क्या होता है तो लेट स्टार असलाम लेकुम दोस्तों हम आपको अपने चानल में खुशामदीद कहते हैं आज की इस वीडियो का टॉपिक फिर कुछ ऐसा ही है कादियानियों से मिलता जुलता है कि मुस्लमानों के भेस में छुपे हुए कादियानी काफिर की कैसे पहचान की जाए नाज़ीर मुस्लमानों के बीश धोके से छुपकर रहने वाले काफिर नस्दीक एहमती कादियानियों को पहचाने का आसान दरीका आज की इस वीडियो में बताया जाएगा सबसे पहली निशानी ये है कि मुस्लमानों से ये गपशप लगाने के बहाने कादियानी मजभी अमूर पर बात को ले जाते हैं अपनी कादियानी शिनाखत करवाए बगएर और ये बावर करवाने के कोशच में लगे रहते हैं कि हजरत ईसा अले सलम के मतलिक ये अकीदा रखना कुफर और खिलाफ इसलाम और कुरान है कि अल्लह ने उनको आस्मान पर जंदा उठा लिया है और काफिर उनको सलीब नहीं दे सके और वो करीब कायामत से कबल दुनिया में वापस आएंगे और दजाल को कतल करेंगे बलके उनको सलीब पर चड़ाया गया लेकिन वो जखमी हालत में फलस्तीन से कश्मीर हिज्रत कर गये वहां 120 साल की उमर में उनको मौत आई और सही आहादीस में जो मذकूर है कि कि कायामत से कबल हाज्रत एशरत इसा अबने में नाजल होना है उसे मुराद यह है किस उम्मत में सही क्सी मसील ईसा ने पैदा होकर मसी अपने मरीम और एमाम महधी होने का दावा करना है दूसरी निशानी ये है कि अल्माई दीन से ये शदीद मुतनफर करने की कोशिश करते हैं और उन्ही को तमाम बुराईयों की जड़ बताते हुए मुला या मौलवी के नाम से पुकारते हैं फिरका वारियत और कुफर के फत्वों पर बात करने के बहाने बहाने मौजब को अकलियतों के खिलाफ हुनेवाली कार्वाईयों बाशुमूर काद्यानी जमात जिसको ये जमात एहमिदिया कहकर मुकाथिप करते हैं उनकी तरफ ले जाते हैं और फिर ये भी जड़ानी के कोशिश करते हैं क्योंके मुसल्मानों के तमाम फिर्क दूसरे को काफिर करार देते हैं वैसे ही उन्होंने जमातِ एहमिद्या को अपने आपस के अखिलाफात की वज़ा से काफिर करा दिया है तीसरी निशानी इनकी ये है कि कादियानी चांदी की खास किसम की अंगूठी पहनते हैं अक्सर लाइल मुसल्मानों के सामने या फिर वहाँ पे जहां पे उनको इस बात के यकीन हो कि कोई उनको पहचान नहीं सकेगा और उस पर कुरान की यायत लिखी होती है जिसका तरजमा है क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं ये अंगूठी कादियानी मिर्जा कादियानी की सुन्त के तोर पहनते हैं क्योंके मिर्जा कादियानी भी ऐसी अंगूठी पहना करते थे चौथी निशाने ये है कि जो कादियानी है इनके खलीफा की मुकमल दाड़ी होती है ये धोका देने के लिए कि वो शौयर इसलामी की मुकमल पाबंदी करता है वरना चुके वो मसल्मानों से नफरत करते हैं तो उनकी यही कोशश होती है कि हर उस जाहरी वज़ा कता के शौयर और नकल से बचा जाए जो के मुसल्मान अपनाते हैं जैसे मुकमल दाड़ी एक मुठी भर लेकिन कादियानी आपको 99% फ्रेंच कर दाड़ी में ही मिलेगा पांचवे निशानी ये है कि कादियानी कभी मुसल्मानों की तरहां गोल टोपी नहीं पहनेगा बलके मकसूस नमाज वाले या तो फिर पठानों की मकसूस टोपी पहने नजर आएंगे या पिर सिंधी टोपी या पिर जिनाह कैप इनके जो खलीफा होते हैं वो पगड़ी पहनते हैं शिमले वाली और इसके लावा जो कादियानी होते हैं उनको पगड़ी पहने की अजासत नहीं होती फिर खलीफा के बाद जो निशले दरज़े पे आते हैं वो जिनाख कैप का इस्तिमाल करते हैं पेंट कोड़ या शलवार कमीज शेरवानी के साथ और फिर उससे जो नीचे आते हैं वो या तो पश्तो या फिर पठानों की मखसूस टोपी पहनते हैं या फिर सिंधी टोपी आपको पहने नज़र आएंगे अब बात करते हैं कादियानी औरतों की पहचान के मतलग तो छटी निशानी इसी के बारे में है गादियानी औरतों को पहचानना तो सबसे ज़्यादा आसान है ये भी गादियानी मर्दों की तरहां मुस्लमान औरतों की तरहां ढीले ढले बुरके के बजाए अमनी तोर पर टाइट बुरका पहनती है जिसकी कमर पर अक्सर बेल्ट भी लगा होता है इसके इलावा इनके निकाब का तरीका भी निराला होता है जिसमें इनका निकाब नाक के नीचे रखा होता है होंटों की ओपर ढलका हुआ जिससे सिवाए लबो रुकसार के सब मज़राता है मुसल्मान मर्दों को लुभाने के लिए एक हर्बे के तोर पर ये इस्तिमाल किया जाता है साथवे निशानी टीवी चैनल कादियानियों का टीवी चैनल MTA मुसलिम टीवी एहमदिया के नाम से सैटलाइट से 24 घंटे नशर होता है आठवी निशानी जो के सबसे एहम निशानी ये है के कादियानी नामों के आगास में आपको कभी भी मुहम्मद लगा नजर नहीं आएगा और नहीं कोई पैदाशी कादियानी आपको इस तरह का खालिस इसलामी नाम रखे नजर आएगा जैसे के अब्दल्ला, मुस्तिफा, अब्दलरशीद, अब्दलकशू, जबकि इनके नामों के इखताम में एहमद लगा हुआ पाया जाता है जो के मिर्जा कादियानी के नाम का भी हिस्सा है सासाथ इस बात कभी दिहान रखा जाए के पाकिसान और दुनिया भर में जतने भी कादियानी है वो पंजाबी जुमान बोलने वाले घरानों से तालुके मिर्जा कादियानी का तालुभी तक्सीम हिंड़ूस्तान से कबल कादियान जिला गुरदासपूर पंजाब से था कादियानी मर्द और और औरतों को पहचानने की साथ निशानिया अभी मुझे तो पहली बार पता चला ये सारी चीज़े और आपको तो जादा पता होगा हा ना जो वीडियो देख रहे हैं तो हम ये टापिक पे मजीद और वीडियो लेके आएंगे इंशालला मुफ्ती तार झाललला मुझे को जाइस वीडियो का जो जाएंगे से याँडियो मैं झालललल वीडियो ये लेक्यानी देख आर भालललбा ये